आपने Power BI का प्रोजेक्ट बना लिया, अब आपको ये नहीं समझ आ रही कि यार सेव कैसे करें और इन पिक्चर्स को या इन इमेजेस को या इन plots को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलें आइए आपको बताता हूँ कि कौन सी ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिसके थ्रू आप Power BI का प्रोजेक्ट सेव कर सकते हैं फॉर रिपोर्ट जनरेशन। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। ये मेरा एक प्रोजेक्ट है जहाँ पे मैंने bar chart, stack bar chart, pie chart, donut chart, tree map and line plot पिछले लेक्चर्स के अंदर आपको बना के दिखाया था। डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मौजूद है पूरे के पूरे कोर्स का। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बार चार्ट जो है मेरे पास, इसके नीचे मेरे पास थोड़ी सी समरी आ रही है। स्टैक बार चार्ट के नीचे कोई समरी नहीं आ रही, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये तीन बटन पे जाता हूँ। जाने के बाद मैं यहाँ पे इसको देख सकता हूँ कि किस तरीके से मैं इसको, अ, बेसिकली यूज़ करना चाहता हूँ। देन इसके बाद शो एज टेबल या एक्सपोर्ट डेटा भी मैं कर सकता हूँ। अगर मैं शो एज टेबल करूँगा तो ये मेरे पास इस तरीके से शो एज टेबल भी आ जाएगा। So I can also see the data, लेकिन मुझे चाहिए ये नहीं, मुझे चाहिए इसकी रिपोर्ट। तो मैं राइट क्लिक करता हूँ, समराइज पे क्लिक करता हूँ, यहाँ से कस्टम पे क्लिक करता हूँ या को पायलट पे। अगर मैं को पायलट पे क्लिक करूँगा तो ये मेरे पास ईमेल मांगेगा को पायलट रजिस्ट्रेशन का, जो मेरे पास इस वक्त नहीं है, तो मैं कस्टम पे क्लिक करता हूँ। Then it will generate a kind of, uh, one liner summary. Same मैं इसके साथ करता हूँ, मैं राइट क्लिक करता हूँ, समराइज पे क्लिक करता हूँ और कस्टम पे क्लिक करता हूँ, ये मेरे पास एक और समरी आ जाएगी। इसके साथ ही मैं अपने पाई चार्ट पे जाता हूँ। पाई चार्ट पे जाने के बाद मैं राइट क्लिक करता हूँ, समराइज पे क्लिक करता हूँ, कस्टम पे क्लिक करता हूँ, तो ये भी मेरे पास एक समरी आ जाएगी। इसी तरीके से मेरे डोनट चार्ट पे जाता हूँ, समराइज पे क्लिक करता हूँ, कस्टम पे क्लिक करता हूँ, ये भी मुझे एक समरी से दे देगा। मैं अब ट्री मैप पे जाता हूँ, समराइज पे क्लिक करता हूँ। Let me see, I can not click on summarise by the way, there might be something wrong, क्योंकि हो सकता है ये ऑटोमेटिकली पहले से ही समरी इसकी बनी हो। It's not working. चलें देखेंगे ट्री क्यों नहीं बन रहा। फिर यहाँ पे, अ, मैं वापस जाता हूँ अपने जी लाइन प्लॉट पे, मैं राइट क्लिक करता हूँ, समराइज पे क्लिक करता हूँ, कस्टम करता हूँ, तो ये मेरे पास इस तरीके से इसकी समरी आ जाएगी। अब ये मेरे पास छः plots हैं, छः plots के plots की मेरे पास समरी आ गई है और इनके साइजेस जो हैं एक पेज के ऊपर मैंने इस तरीके से रख लिए हैं। What I can do, I have to go to file on the left side, export पे क्लिक करूँगा, Export to PDF पे क्लिक करूँगा, तो ये ऑटोमेटिकली इसकी एक PDF file जनरेट कर देगा and which is a kind of small report. और ये PDF file जैसे मेरे पास आएगी, I can actually save that और उसको मैं इस तरीके से देख भी सकता हूँ। तो ये मेरे पास PDF file है जो गूगल क्रोम में ऑटोमेटिकली मेरे पास आ चुकी है। हियर यू कैन सी कि ये मेरे पास इस तरीके से PDF file open होगी and I can also see कि PDF file के अंदर डिफरेंट किस्म की जो मिस्टेक्स हैं वो भी मेरे पास ब्लू लाइन, uh, ऑटोमेटिकली उसके अंदर लगी है and there are many things जो मैंने Power BI में की हुई थी। So now you can do what you have to actually select और do something with each of this parameter. तो उसकी बेस पे आपके पास आ जाएगा कि ये संडे का रिजल्ट है और ये क्या चीज़ है and so on and so forth. तो आप अपनी वैल्यू को नाम भी दे सकते हैं, ये ब्लू लाइन्स को रिमूव भी कर सकते हैं and you can do a lot of things. For example मैं यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसे बोल्ड कर सकता हूँ, इसके साइज बढ़ा सकता हूँ and then I will generate this PDF जो मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पे आई है। मैं इसको डाउनलोड करता हूँ। डाउनलोड करने के बाद मेरे पास यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स में Power BI का पूरा कोर्स है और मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट्स के बैक साइड पे यहाँ पे जाके एक नया फोल्डर बना लेता हूँ which I will call as Power BI results, और इसके अंदर हम अपनी पहली plots जो है उन्हें सेव कर लेते हैं। And this is how you can see कि हमारा जो plots हैं Power BI के अंदर रिजल्ट्स के अंदर ये सेव हो चुका है। You can open according to your own wish के जिस भी ऐप के साथ आपने ओपन करना है, and then you will see this kind of PDF results. Lecture पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और चैनल को दूसरों के साथ शेयर भी करें। See you in the next one, take care.